पुरुषों के अंगों से जाने उसका भाग्य। जिन पुरुषों के हाथ और पैरों में ज़्यादा बाल होता है, ऐसे पुरुष सरल और विश्वास पात्र होते हैं। जिन पुरुषों की छाती चौड़ी होती है और नाक लंबी होती है, ऐसे पुरुष अपने कैरियर में काफ़ी भाग्यशाली होते हैं। यदि किसी महिलाओं के पति या प्रेमी के पैरों में अंगूठे के पास वाली अंगुली अंगूठे से बड़ी दिखाई देती है तो ऐसे पुरुष भाग्यशाली होते हैं। यदि किसी पुरुष के हाथों की अंगुलियां अगर मोटी और सख्त हों तो व्यक्ति को ज़रूरत से ज़्यादा संघर्ष करना पड़ता है। ऐसे लोगों की वाणी बड़ी कठोर होती है। जिन लोगों को मन की चिंताएं ज़्यादा होती हैं, चाहे वो स्त्री हो या पुरुष, उनको बालों के गिरने की समस्या होने लगती है। जिन पुरुषों की भौं दाढ़ी हो तो ऐसे व्यक्ति का स्वभाव सरल होता है। जिन पुरुषों के कान पर बाल होता है, ऐसे व्यक्ति काफ़ी छोटे स्तर से काफ़ी ऊंचाई तक पहुंचता है और लंबी आयु तक जीते हैं। यदि किसी पुरुष के नाखूनों पर अगर सफ़ेद निशान या बिंदु बन जाए तो किसी रोग की सूचना देते हैं। जिन पुरुषों के पैर कोमल भरे हुए लाल होते हैं और उनके पैरों में पसीना नहीं आता है, वे पुरुष कभी सभी प्रकार की सुख सुविधाएं प्राप्त करने वाले होते हैं। जिन पुरुषों की अगर दोनों भौं आपस में सटे जाएं तो व्यक्ति काफ़ी क्रोधी होता है और उसकी वाणी पर नियंत्रण नहीं होता है। अगर किसी व्यक्ति की भौं नीचे की ओर झुक रही हो तो व्यक्ति का झुकाव वैराग्य की ओर हो जाता है। ऐसे लोग कभी-कभी घर द्वार त्याग देते हैं। जिन पुरुषों के पैरों के अंगूठे बहुत ज़्यादा मोटे दिखाई देते हैं, उन्हें भाग्य का साथ नहीं मिल पाता है। यदि किसी पुरुष के पैर सफ़ेद, रूखे, टेढ़े नाखून वाले हों और अंगुलियों की बनावट भी असमान हो तो ऐसे लोग परेशानियों का सामना करते हैं और इनके जीवन में धन की कमी बनी रहती है। जिन पुरुषों की जांघ लंबी, मोटी और भरी हुई होती हैं, वे भाग्य का साथ प्राप्त करते हैं। मजबूत जांघ वाले पुरुष धन और सभी सुख प्राप्त करने वाले होते हैं। यदि किसी पुरुष के घुटने पर हड्डी दिखाई देती है तो उसे छोटी-छोटी सफलताओं के लिए भी बहुत मेहनत करनी पड़ती है।
अगर किसी पुरुष का पेट बड़ा, सीधा और गोल हो, ऐसे व्यक्ति धनवान होता है। ऐसे पुरुष सभी प्रकार की सुख सुविधाएं प्राप्त करने वाले होते हैं। जिन पुरुषों का पेट लंबा और पतला दिखाई देता है, गरीबी का सामना करने वाले हो और अधिक भोजन करने वाले होते हैं। तो दोस्तों, ये हैं कुछ पुरुष जो महान पुरुष और जो अच्छे पुरुष होते हैं उनके बारे में आपने देखा होगा कि कौन अच्छा पुरुष होता है और कौन बेकार होता है। इनके बारे में आप उनको पहचान सकते हैं कि अच्छा पुरुष कौन हो सकता है और बेकार पुरुष कौन हो सकता है। तो दोस्तों, वीडियो आपको कैसे लगती है लगी है। जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।